हेलो गाइज, आप सबको आसानी से क्या दिख रहा है? वृत्त, केंद्र, त्रिज्या, परिधि, व्यास और जीवा। ये जो चीज़ें आपको दिख रहे हैं ये सभी के सभी शब्द हैं, ये बारीकी से समझेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, अगर आप आसानी से ध्यान से देखिएगा तो आप जीवन भर नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले समझते हैं वृत्त किसे कहते हैं। तो भाई साहब यहाँ पर मैंने लिख रखा है वृत्त, ठीक है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं सर्कल। तो मैंने यहाँ पर परिभाषा लिख रखा है, गौर कीजिए। मैंने लिख रखा है कि बहुत सारे बिंदुओं को मिलने पर बना एक गोलाकार आकृति वृत्त कहलाता है। यहाँ पर आप गौर कीजिए, ये जो आकृति आपको दिख रहा है ये हमारा वृत्त है। ये वृत्त कैसे बना तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। जब बहुत सारे बिंदु मिले, परिभाषा हमारा कह रहा है कि बहुत सारे बिंदु को मिलने पर ऐसे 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 जब बहुत सारे बिंदु मिलेंगे ना, तो हमारा एक जो गोलाकार आकृति जो प्राप्त होगा, तो यही गोलाकार आकृति हमारा क्या कहलाएगा, वृत्त कहलाएगा। तो वृत्त का परिभाषा आपको क्लियरली आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की चीज़ें। आगे की चीज़ें में हमारा आ जाता है केंद्र। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं केंद्र, और जिसे इंग्लिश में कहते हैं सेंटर। यहाँ पर परिभाषा मैंने लिख रखा है, वृत्त के बीचों बीच वाली बिंदु, ये वृत्त है और वृत्त के बीचों बीच वाली ये जो बिंदु है ना, यही बिंदु हमारा क्या कहलाता है, केंद्र कहलाता है। I hope ये भी आपको आ गया होगा। चलिए आगे समझते हैं। आगे हमारा आ जाता है त्रिज्या। यहाँ पर देख सकते हैं त्रिज्या, जिसे इंग्लिश में कहते हैं रेडियस, ठीक है। मैंने लिख रखा है परिभाषा में, गौर कीजिए, वृत्त के बिंदु से लेकर के परिधि तक खींची गई रेखा। वृत्त के बिंदु ये है और ये जो आप देख पा रहे हैं, ये वाला जो रेखा आप देख पा रहे हैं, इसको हम परिधि कहते हैं, ठीक है। तो बिंदु से लेकर के परिधि तक, ये जो बिंदु है और ये परिधि है, तो ये परिधि तक खींची गई रेखा, तो यहाँ से यहाँ जो रेखा हम खींचे, यही रेखा हमारा क्या है, त्रिज्या, जिसे रेडियस कहते हैं, ठीक है। तो ये जो रेखा है त्रिज्या है, आप कहीं पर भी खींच सकते हैं, इस तरह से भी, इस तरह से भी आप कहीं पर खींच सकते हैं, ठीक है। तो बस बिंदु से लेकर के यहाँ ये जो परिधि है ना, ये है परिधि, तो ये परिधि तक होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये रेखा क्या है हमारा, त्रिज्या है, तो आपको आ गया होगा। चलिए अब हम समझते हैं परिधि। परिधि का परिभाषा हम लिख दे रहे हैं, आप लिख लीजिए। यहाँ पर आगे मैंने लिखा है परिधि, जिसे इंग्लिश में कहते हैं पेरीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, वृत्त को बनाने वाली रेखा को परिधि कहते हैं। ये हमारा वृत्त है और ये जो रेखा आप देख पा रहे हैं इसको ही क्या कहेंगे, परिधि कहेंगे, ठीक है। तो आपको आ गया होगा, ये हमारा क्या है, परिधि है, ठीक है। चलिए आगे अब समझते हैं, यह भी आपको आ गया होगा। आगे हमारा आ जाता है व्यास। जी हाँ साथियों, व्यास, जिसे इंग्लिश में कहते हैं डायमीटर, ठीक है।
तो यहाँ पर परिभाषा आसानी से मैंने लिखा है कि वृत्त के किसी एक बिंदु से शुरू होकर केंद्र को छूते हुए, कह रहा है वृत्त के किसी एक बिंदु से, तो वृत्त बिंदु से मिलकर बना हुआ है, पता है आपको। तो यहाँ से हम एक बिंदु ले लिया, ठीक है। और यहाँ पर गौर कीजिए परिभाषा में कि बिंदु से शुरू होकर, एक बिंदु से यहाँ पर शुरू हुआ, यहाँ से हम शुरू किए और केंद्र को छूते हुए, यहाँ पर देखिए ये वाला क्या है, केंद्र है, इसको छूते हुए छूते हुए वृत्त के दूसरे बिंदु तक, वृत्त वृत्त के दूसरे बिंदु यहाँ हम ले लिए, तो वृत्त के दूसरे बिंदु तक जाने वाली, मिलने वाली रेखा को ही हम क्या कहेंगे, या जाने वाली रेखा को व्यास कहेंगे। यहाँ पर अभी भी आपको नहीं आया होगा। कह रहा है कि वृत्त के किसी एक बिंदु, तो वृत्त जो है बहुत सारे बिंदुओं से मिलकर बना हुआ है, यहाँ से हम एक बिंदु ले लिए और ऐसे खींच दिए, यहाँ हो गया दूसरा बिंदु। तो ये हमारा जो रेखा हुआ ना, ये रेखा हमारा क्या है, व्यास नहीं है। ये व्यास क्यों नहीं है? क्योंकि केंद्र को नहीं छू रहा है। जी हाँ साथियों, यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा है वृत्त के किसी एक बिंदु से शुरू होकर केंद्र को छूते हुए, तो ये केंद्र है, इसके छूते हुए जाना चाहिए। तो यहाँ से एक ले लिए हम बिंदु, यहाँ पर एक बिंदु ले लिए और इस तरह से छूते हुए जाएगा और दूसरे बिंदु तक, तो ये वाला जो रेखा होगा ना, यही हमारा व्यास कहलाएगा, ठीक है। तो व्यास आपको आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं अगला टॉपिक है जो है हमारा जीवा। तो जीवा यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिखा है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं कॉर्ड, ठीक है। परिभाषा मैंने आसानी से लिख रखा है कि वृत्त के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने वाली सीधी रेखा जीवा कहलाती है। वृत्त हमारा ये है, ठीक है। एक बिंदु यहाँ ले लिए और दूसरा बिंदु यहाँ ले लिए, आप कहीं पर भी ले सकते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक जाने वाली रेखा, ये जो रेखा है ये हमारा क्या है, ये हमारा जीवा है, ठीक है। तो आप इसे कहीं पर भी ले सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से लेकर के यहाँ तक भी आप ले सकते हैं। तो यह भी हमारा क्या हो गया, जीवा हो गया। तो आप वृत्त में कहीं पर भी ले सकते हैं बस। और हाँ, अब ये जो यहाँ पर बिंदु से टच किया हुआ था, तो ये जो है ना हमारा वृत्त का सबसे बड़ी क्या हो जाएगा, जीवा हो जाएगा। जी हाँ, व्यास हमारा जो होता है वृत्त का सबसे बड़ी जीवा होता है। तो ये चीज़ ख्याल रखिएगा। I hope वृत्त के बारे में जो भी मैं बताया हूँ आपको क्लियर रहा होगा। तो वृत्त के बारे में और भी अगला पार्ट आएगा जिसमें हम समझेंगे वृत्त के चाप, त्रिज्यखंड और वृत्तखंड। तो वीडियो आपको ये कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर आपको समझ में आ गया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।